Hello everyone, my name is Gaurav, welcome to the WsCube Tech. WsCube Tech में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि आप सभी को पता है, हमारे AutoCad की सीरीज चल रही है। इस AutoCad की सीरीज के अंदर आज हम डिस्कस करने वाले हैं कन्वर्ट टेक्स्ट को। देखिए, टेक्स्टिंग की जो सीरीज चल रही है, इस टेक्स्टिंग की सीरीज के अंदर हमने सबसे पहले देखा टेक्स्टिंग कितने टाइप्स की होती है। उसके अंदर देखा हमने single line texting, multi line texting, इन सभी के बारे में वन बाय वन डिस्कस किया था यहाँ पर। और उसके बाद में हमने देखा कि दोनों के बीच में डिफरेंस क्या होते हैं, उनके अंदर एडिटिंग टूल्स किस तरह से यूज किए जा सकते हैं, वो सभी हमने यहाँ पर देखा। आज हम देखने वाले हैं कन्वर्ट टेक्स्ट के बारे में। कन्वर्ट टेक्स्ट क्या होता है, यहाँ पर बेसिकली बात बताना चाहूंगा यहाँ पर कि आपके पास कोई भी टेक्स्टिंग है, जैसे कि आपने सिंगल लाइन टेक्स्टिंग लिखी है, आपने उस सिंगल लाइन टेक्स्टिंग को आप कन्वर्ट करना चाहते हैं मल्टी लाइन टेक्स्टिंग के अंदर। देखिए, यहाँ पर आपने गलती से या बाय मिस्टेक्स या फिर आप लिखते लिखते आप सिंगल लाइन टेक्स्टिंग लिख लेते हैं। आप सिंगल लाइन टेक्स्टिंग से आप उसे पैराग्राफ में कन्वर्ट करना चाहते हैं, मल्टी लाइन टेक्स्टिंग के अंदर कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप कन्वर्टिंग टेक्स्टिंग का यूज कर सकते हैं। बेसिकली बात की जाए कन्वर्टिंग टेक्स्टिंग के लिए यहाँ पर शॉर्टकट कमांड क्या है यहाँ पर, तो यहाँ पर शॉर्टकट कमांड है T X T two M T X T. Yes, T X T two M T X T यहाँ पर एंटर करेंगे तो आपके पास सिंगल लाइन टेक्स्टिंग टू आप कहाँ जा सकते हैं, मल्टी लाइन टेक्स्टिंग के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। मल्टी लाइन टेक्स्टिंग के अंदर कन्वर्ट करने के बाद यहाँ पर आपके पास क्या हो जाएगा कि आपके पास जो भी टेक्स्टिंग है, यस, आपने जो भी टेक्स्टिंग चूज की है वो आपके पास क्या हो जाएगी, मल्टी लाइन टेक्स्टिंग के अंदर कन्वर्ट हो जाएगी। बेसिकली बात की जाए यहाँ पर, तो देखिए यहाँ पर चलते हैं AutoCad के अंदर और AutoCad के थ्रू समझते हैं कि आप किस तरह से single line texting to multi line texting के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। तो देखिए AutoCad के अंदर चले तो देखिए यहाँ पर आप AutoCad के अंदर आ चुके हैं। AutoCad के अंदर आने के बाद अब जरा बात करते हैं यहाँ पर हम टेक्स्टिंग के बारे में। तो देखिए टेक्स्टिंग के अंदर हमने क्या किया, सबसे पहले यहाँ पर सिंगल लाइन टेक्स्टिंग और मल्टी लाइन टेक्स्टिंग के बारे में डिस्कस किया, दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है हमने ये भी देखा, और इसके अंदर एडिटिंग किस तरह की जा सकती है हमने वो भी देखा। अब हम देखने वाले हैं यहाँ पर single line texting to multi line texting के अंदर किस तरह से कन्वर्ट किया जा सकता है। तो सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर सिंगल लाइन टेक्स्टिंग को यूज कर रहा हूँ। सिंगल लाइन टेक्स्टिंग को यूज करने के बाद यहाँ पर स्टार्टिंग पॉइंट देना है, उसके बाद देखिए साइज दे रखी है और उसके बाद एंगल भी दे रखा है, तो एंटर कर देते हैं। यहाँ पर मैं टेक्स्टिंग लिखता हूँ, जैसे यहाँ पर लिखता हूँ ऑटो और यहाँ पर कर देता हूँ cad. AutoCad करने के बाद यहाँ पर एंटर प्रेस कर देता हूँ। तो अभी हमारे पास कौन सा है, ये हमारे पास क्या है, सिंगल लाइन टेक्स्टिंग का यहाँ पर वर्ड है। अब पहले बात करता हूँ मल्टी लाइन टेक्स्टिंग के लिए, तो मल्टी लाइन टेक्स्टिंग के लिए यहाँ पर मैंने स्पेसिफाई फर्स्ट पॉइंट दे दिया, उसके बाद यहाँ पर सेकंड कॉर्नर पॉइंट दे दिया, और यहाँ पर भी मैं लिखता हूँ ऑटो और यहाँ पे भी कर देता हूँ cad. ओके, यहाँ पर मैं कर देता हूँ क्लोज एडिटर और यहाँ पर हो चुका है हमारे पास मल्टी लाइन टेक्स्टिंग का। तो एक तरफ है हमारे पास सिंगल लाइन टेक्स्टिंग और दूसरी तरफ है मल्टी लाइन टेक्स्टिंग। तो मुझे क्या करना है, single line texting to multi line texting के अंदर जाना है। यस, सिंगल लाइन टेक्स्टिंग का जो वर्ड है मुझे वो मुझे मल्टी लाइन टेक्स्टिंग के अंदर लेके जाना है, क्योंकि यहाँ पर यदि मैं इसको एडिटिंग करता हूँ तो एडिटिंग करते वक्त क्या हो रहा है कि मेरे पास पूरा का पूरा जो AutoCad है वो पूरा का पूरा चेंज होगा। जैसे कि मुझे यहाँ पर ऑटो लिखना है, केवल इस cad को यहाँ से हटाना है सिंपल सा, तो cad को यहाँ पर हटाने के लिए मुझे पूरा का पूरा ऑटो वापस लिखना पड़ेगा। यहाँ पे cad को यहाँ पर रिमूव नहीं किया जा सकता, तो इसलिए हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, single line texting to multi line texting के अंदर कन्वर्ट करेंगे, फिर उसके हम अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं और फिर पैराग्राफ के अंदर एडिटिंग भी कर सकते हैं। तो बेसिकली चले single line to multi line texting के अंदर, तो हमें क्या एंटर करना है यहाँ पर, बेसिकली बात करें, देखिए हम बात करें यहाँ पर, तो देखिए हमारे पास क्या है, T X T two M T X T. Yes, T X T two M T X T मतलब सिंगल लाइन टेक्स्टिंग टू हम मल्टी लाइन टेक्स्टिंग के अंदर कन्वर्ट कर रहे हैं यहाँ पर। देखिए यहाँ पर चलते हैं AutoCad के अंदर। AutoCad के अंदर हम एंटर करते हैं T X T, यहाँ पर to M T X T. तो जैसे यहाँ पे T X T to M two T X T किया यहाँ पर, तो हमारे पास नीचे कमांड विंडो के अंदर दिख गया यहाँ पर। जैसे ही हमने क्लिक किया, यहाँ पर पूछा जा रहा है सेलेक्ट द ऑब्जेक्ट और सेटिंग। तो देखिए हमें यहाँ पर ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर इस ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना है, तो मैंने ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट किया और एंटर प्रेस कर दिया। एंटर प्रेस करते ही यहाँ पर देखिए आपके पास single line texting to multi line texting के अंदर कन्वर्ट हो चुका है। देखिए किस तरह से यहाँ पर जैसे ही मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो देखिए आपके पास ये मल्टी लाइन टेक्सिंग के अंदर जा चुका है। अब मुझे यहाँ पर cad करना है तो सिंपल सा मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, AutoCad को cad के अंदर कन्वर्ट करके यहाँ पर क्लिक कर सकता हूँ। तो अभी तक इससे पहले ये हमारे पास जो टैक्सिंग थी वो हमारे पास कौन सी टैक्सिंग थी, हमारे पास ये थी सिंगल लाइन टैक्सिंग, लेकिन अब कन्वर्ट हो चुकी है मल्टी लाइन टैक्सिंग के अंदर। क्लियर हो चुका है यहाँ पर आप सबको कि किस तरह से single line texting to multi line texting के अंदर जा सकते हैं। देखिए बेसिकली मैं यहाँ पर फिर से समझा देता हूँ। यहाँ पर एंटर प्रेस करते हैं और एंटर प्रेस करते हैं यहाँ पर, ओके। यहाँ पर लिख देता हूँ ए यू टी ओ ऑटो और यहाँ कर देते हैं CAD, C A D CAD, okay. AutoCAD कर दिया यहाँ पर और एंटर प्रेस कर दिया यहाँ पर। तो ये हमारे पास कौन सी है टैक्सिंग, ये आपके पास सिंगल लाइन टैक्सिंग है। ये आपके पास कौन सी है, मल्टी लाइन टैक्सिंग। इस मल्टी लाइन टैक्सिंग को यहाँ से हटाते हैं और यहाँ लेके चल जाते हैं, ओके। ये वापस सिंगल लाइन टैक्सिंग आ चुकी है। अब single line texting to multi line texting मुझे जाना है तो सिंपल से हम यहाँ पे क्या करेंगे, टी एक्स टी और यहाँ पे two T M J T X T, yes. तो यहाँ पे क्लिक कर दिया है यहाँ पर। उसके बाद देखिए T X T to M T X T करते हैं, सेलेक्ट द ऑब्जेक्ट और सेटिंग। देखिए सेटिंग के ऊपर क्लिक करेंगे आप जैसे ही, तो यहाँ पर आपके पास बहुत सारी सेटिंग्स आ जाएगी। जैसे यहाँ लिखा है stop to stop short to top, top and down, यहाँ पर यहाँ पर select to order and text यहाँ लिखा हुआ है। आप यहाँ पर एडिटिंग कर सकते हैं और ओके करने के बाद यहाँ पर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है, ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है, एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करते ही आपके पास ये जो टैक्सिंग है ये किसमें कन्वर्ट हो चुकी है, आपके पास मल्टी लाइन टैक्सिंग के अंदर कन्वर्ट हो चुकी है, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा है। अब मुझे यहाँ पे क्या रखना है, सिंपल सा आपके पास यहाँ पर ऑटो रखना है, तो यहाँ पे मैं ऑटो कर सकता हूँ और यहाँ पे क्लोज एडिटर के ऊपर क्लिक करूंगा तो यहाँ पे किसमें बन चुका है, ये पर मल्टी लाइन टैक्सिंग बन चुका है। लेकिन इससे पहले हमारे पास क्या था, ये सिंगल लाइन टैक्सिंग था। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, single line texting to multi line texting के अंदर जा सकते हैं। सिंपल सा यहाँ पर single line to multi line texting के अंदर आप कन्वर्ट कर सकते हैं। क्लियर हो गया होगा यहाँ पर किस तरह से आप यहाँ पर कन्वर्ट कर सकते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट को single line texting to multi line texting के अंदर। क्लियर हो गया यहाँ पर। तो आप चलते हैं हमारे अगले वीडियो लेक्चर के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching this video.